वरत्मान समय में लोग सवाचुनाओं के सरगर में चलते जा रही है लेकिन आज 36 गड़ के दुरुग जिले के बिलाई में दो घरों में ACB EOW 36 गड़ के टीम ने रेट की है और यह मकान जो है लक्षमिन नारान बंसल और पपू बंसल का है यह दिन द्याल पूरम नियुकुर सिपार बिलाई में हैं यह पपू बंसल पूरमुख्यमंत्री बुपेज बगेल के सिपासलार में आते हैं और इनके मकान को बाहर से पूरा ACB की टीम ने सील कर दिया साथ दिवाल में एक नोटिस चिपका दिया गया है यहां पे रैपूर कोट के दुवारा तलाशी निकाला गया है और आज जब टीम आई तो इस मकान को सिल करने के बाद इसमें नोटिस चिपका दिया गया है चंदर सेकर सिंग ठाकूर अत्रिस पूलिस अदिक चक यह डबलू ACB रैपूर की द्वारा और अब इनको रैपूर ऑफिस में जाना पड़ेगा और अपने ब्य सेवर और अर्विन सिंग अर्विन सिंग भी बिलाई के निवासी है जो अभी जेल में बंद है उनसे जो जांकरी ACB और EW को पूर्व में मिली है उस जांकरी में आज दो जगा छापे मारी की गई है एक यह पपू बंसल का मकान है या अलिशान मकान को आप देखिए कितने बड़े मकान बनाया गया है साथी साथ निर्णगर इस्तित विजे भाट्याक के घर में भी ACB की टीम ने चापे मारी की है वहां पर क्या जांकरी मिल रही है यह तो समय बताएगा क्योंकि 36 जब उपेज बेगल की सरकार थी तब 30 सराब घोटाला हुआ था और भाट्यपा ने इसे जोरसों से उचाला था अब यह आरूपी जेल में है और इसे जो जांकर मिली है इसी भी कुछ न कुछ आगे बढ़ती जारी है यह तो समय बताएगा क्योंकि भाट्यपा चाहती है पदानमतिन नरेन मोदी भी चाहते है क कि मैं भश्टाचारियों को जेल के साला कौं में रखूंगा अब वह आगे बढ़ती जा रहे हैं यह समय बताएगा कि कौन कितना हावी हो रहा है क्योंकि यह दो जहना है पप्पू बंचल और विजय भाट्या पूर मुख्यमंत्री भूपेज बगेल के डैना हात माने जा रहे हैं रगुन अंदन पंडा चतिस घर तक बलाई